दोस्तो आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में इस वीडियो में हम बात करेंगे करलोन कंपनी की पूरी सोफा फोम रेंज के बारे में जिसका अभी नेम चेंज हो गया है जिसका नेम है कमफोर्ट उनिवर्स तो कमफोर्ट उनिवर्स की पूरी सोफा फोम की हम रे करते हैं तो दोस्तों सबसे पहले देखते हैं कोलों कंपणी यू फो मिंग्यक्षême driven जिसका नाम है गोल्ड लाइन प्लस थर्टीटीटू डेंसिटी का यह फो में फीयू फो में इस तरीके का इसके इसका जो रेट है वह 170 रूपीज फोरीच की थिकनेस के अंदर फोरीच में इसका जो थिकनेस है 95 mm का पूरा थिकनेस आता है और इसके अंदर कंपनी 5 यह की वरंटी देती है दोस्त अब देखते हैं इसके अंदर 40 डेंसिटी का फोम है यह गोल्ड लाइन प्लस यह इसकी डे बाउंसनेस है वो थोड़ा कॉम होता है दोस्तों अगर रेट के बारे में बात करें तो इसका जो रेट है वो 210 रूपीज है 95 mm थिकनेस के अंदर पर स्क्वेर फिट का यह मैं रेट आपको बता रहा हूं और इसके अंदर 10 यह की कंपनी वरंटी देती है दोस्तों यह कंफ एसके अंदर मिलता है इसका रेट है और 205 रूपीज पर स्क्वेर फिट का इसका MRP होगा और इसके अंदर कंपनी 10 यह की वरंटी देती है और इसके अंदर 40 डेंसिती का फोम आता है वो है इस कलर का आता है 40 डेंसिती हीरा यह भी पी यूव फोम ही है 32 की कंपेरिजन में इसका feel देखे तो थोड़ा foam है जैसे जैसे foam की density बढ़ती है वैसे वैसे foam का थोड़ा weight है वो बढ़ जाता है अगर इसके rate के बारे में बात करें तो 255 rupees per square feet का rate है 100 mm thickness के अंदर मिलता है यह इसके अंदर 15 साल की company warranty देती है दोस्तो यह है comfort universe का HR foam 32 density का आम तोर पे HR foam में high resilience power होत होता है इसका feel देखे तो इस तरीके का feel bounce back ज्यादा होता है for example यह वाला PU foam है और HR foam है इसके अंदर हम अगर छोटा रिलीस करते हैं तो आपको bounce back का difference पता चलेगा यह PU foam है आप देखे इसके अंदर इतना bounce back आ रहा है और यह HR foam है इसके अंदर देखे आपको ज्यादा bounce back मिल रहा है तो दोनों में basic difference यह है PU foam और HR foam में अगर आपको bounce back वाला feel पसंदे तो आप HR select कर सकते हो अगर आपको medium foam soft वाला feel पसंदे तो आप PU foam में जा सकते हो तो दोनों अच्छे है मगर depends रहता है कि आपको किस तरीके का feel चाहिए और 32 density का जो HR foam है इसका rate 210 रूपीज 100 mm thickness में मिलता है per square feet का rate मैंने आपको बताया है और इसके अंदर company 15 साल की warranty देती है इसके अंदर HR में 40 density का foam आता है यह 40 density का foam है इस तरीके का feel इसके अंदर भी bounce back ज्यादा होता है normal PU की comparison में तो इस तरीके का यह HR foam है 40 density का इसका rate है वो है 265 रूपीज 100 mm thickness में मिलता है और company इसके अंदर 20 साल की warranty देती है तो इसके अंदर भी आप देख सकते हो bounce back ज्यादा रहेगा PU foam की comparison में दोस्तो यह है poly cool foam 32 density का foam है इसके अंदर company cool gel के particle set करके देती है ताकि गर्मी का issue कम आए और इसका अगर thickness देखे तो 100 mm thickness के अंदर इसका rate है 187 रूपीज और company इसके अंदर 7 years की warranty देती है दोस्तो यह 40 density का poly cool foam इसका अगर rate देखे तो 232 रूपीज है 100 mm thickness के अंदर per square feet का rate 40 density में और company इसके अंदर 10 years की warranty देती है दोस्तो यह जो foam है eco plus तो eco plus थोड़ा economy foam है इसका अगर rate देखे तो 140 रूपीज per square feet का rate है 90 mm thickness के अंदर और इसके अंदर company 3 years की 3 years की warranty देती है इसका feel इस तरीके का है मगर यह economy range है few foam की इसके अंदर 40 density भी आता है eco plus 40 density comfort universe इस तरीके का 32 की comparison में देखे तो यह थोड़ा form लग रहा है इसका feel इस तरीके का foam वाला feel है अगर rate के बारे में बात करें तो इसका जो rate है 180 रूपीज per square feet का rate है 95 mm thickness के अंदर और इसके अंदर company 7 years की warranty देती है दोस्तो यह है 28 density का eloquence HR foam company इसके अंदर 15 साल की warranty देती है और 100 mm thickness के अंदर per square feet का जो इसका rate है वो है 175 रूपीज दोस्तो यह है 35 density का eloquence HR foam इसका feel soft है और अगर rate देखे 100 mm thickness में तो 242 रूपीज per square feet का rate है और company इसके अंदर 20 साल की warranty देती है foam अच्छा है यह वाला दोस्तो यह है 25 density का pure foam तो pure foam low density के अंदर बनाया हुआ है अगर इसका feel देखे तो soft वाला feel है इस तरीके का soft वाला feel लग रहा है यह वैसे soft foam, soft foam black color में इस तरीके का आता है जो की 32 density का foam है इसका अगर rate देखे तो almost 98 रूपीज यह 45 mm thickness के अंदर तो इस तरीके का soft foam है यह normal जो market में black soft मिलता है उस तरीके का ही foam है दोस्तो अब देखते है memory foam memory foam इस तरीके का आता है इसके अंदर दो density में company बनाती है foam 45 और 55 density में भी memory foam करलोन का available रहता है तो अगर rate के बारे में बात करें तो almost 50 mm thickness के अंदर memory foam लेते हो तो almost इसका जो MRP है 200 रूपीज के आसपास रहता है तो इस तरीके का memory foam है आम तोर पे memory foam सोफे के अंदर बहुती कम foam यूज़ होता है highly जो यूज़ होता है मैट्रस में ज्यादा यूज़ होता है दोस्तों सारी foam range के अंदर जो मुझे सबसे best foam लगा वो था eloquence HR 40 density का ये comfort universe का अच्छा foam मुझे लगा और था हीरा 40 density ये भी मुझे अच्छा लगा तो ये दोनों foam बहुती quality foam है अगर आपको सोफे के अंदर medium formness या medium soft feel चाहिए तो आप इस तरीके का PU foam हीरा यूज़ कर सकते हो अगर आपको सोफे के अंदर bounce back चाहिए bounce back वाला feel चाहिए तो आप इस तरीके का ये जो 40 density का comfort universe का HR foam था वो आप यूज़ कर सकते हो दोस्तों इस वीडियो में जो भी मैंने आपको comfort universe या फोम का market तो हो सकता है future में up-downs आ सकते हैं फोम के अंदर दोस्तों अगर आपको फोम के बारे में कोई भी question है तो आप हमें पूछ सकते हैं हम आपको उसका proper reply देंगे